आखरे क्या सुधी महिला समाजना अमानुशी अत्याचानो भोग बनती रहे शे अब दूसरा अब मेरा बेटा हुआ तो उसके लिए भी मुझे बोला जाने लगा कि अब इसका खर्चा कौन करेगा बच्चे का ये तो मैंने उन्हें बोला कि अब मैं नौकरी कर रहे हुए मैं करवा सकती हूँ साथ मूं जितना भी सपर्ट में देने को तयार हूँ लेकिन एक एक पैसा मुझसे ले लिया जाता था तब मेरे माबाब के घर आती ओर उसके पैसे लेगे दो तो उसको मार पीट इतनी जादा करते थे कि वहार रहना मेरे लिए बहुत इंपॉसिबल हो गया था मुझे इतना जादा खराब लगता था कि आज तुम्हारा पोता है वो ठीके तुम्हें अपनी बहु के लिए नहीं रहा एक कोटे के लिए भी प्यार नहीं मतलब इंसानियत नाम की जो चीज बोलते हो उस घर में थी ही नहीं बिल्कुल भी नहीं थी मतलब हम नहीं सुछ रहे कि आपकी साथ ससुरों में कोई भी ऐसा नहीं था कि जो आपका साथ जी तो अपकी हालात कैसे रहे होंगे वहाँ पर कोई भी नहीं था मतलब ये तो मेरे माबाब थे जो हमेशा मतलब मुझे समझाती थे कि बिटा हम है तुम चिंता नहीं करो हम है और अंदर की कुछ पॉजिटिविटी थोड़ी थी कि जो मुझे मतलब जीने के लिए और मेरे बच्चे के जब मैं शकल देखती थी तब मुझ को इस तरह से सामने आने की प्रेणा किस तरह से मिली मेरे घरवालों ने मुझे सपोर्ट किया कि इतना जादा तुम्हारे साथ हुआ अगर आज भी तुम बैठी रहोगी तो तुम्हारे जैसे तुम्हारे साथ तो बहुत कुछ हुआ है लेकिन और भी समाज में इस तरह की अगर आज तुम आवाज नहीं उठाओगी तो जिन्दगी में पता नहीं क्या क्या होता रहेगा दूसरी बात मैं एक टीचर हूँ मैं अपने बच्चों को स्टूरेंट्स को ये सिखाती हूँ कि बेटा गलत के सामने कभी जुको नहीं आज वही चीज़े मेरे साथ हो रही हैं तो वो चीज़े कहीं न कहीं मुझे हर्ट कर दीजी कि बच्चों को मैं क्या सिखाऊंगी कि ये कि गलती के साथ ही तुम हमेशी जुकते रहा हूँ लेकिन जब मैंने आवाज उठाने की कोशिश की, सामने आने की कोशिश की, पर मुझे फिर वहीं लगता है कि कौन साथ दे रहा है एक महीना मेरी F.I.R को लॉंच किया हो गया, लेकिन आज तक मुझे कोई भी रिस्पॉंस नहीं मिला है मैंने NGO में भी काफी ट्राइ किया, वहाँ अप्लिकेशन दी, उन से बाज की, लेकिन नोबडी हेल्प मी अब मुझे ये बताइए कि जो लास्ट सोर से मीडिया, मैंने मेरे एड़ोकेटे उन्होंने मुझे बोला कि नहीं बेटर आप इनको अप्रोच करो, जरूर कोई ना कोई सुनेगा तो ये लास्ट होप है, जो मैं इस तरह से यहां आई हूँ है, आपको जल्दी से जल्दी न्याय मीले रुजान आप शू कहेशो, रुजान जी, के जेरी ते एक जे दिक्रानों दिक्रों छे, ते पर तिमने वालों ना लाग यो तिमना सासों माने याँ समझीने मने, थोड़ा चंगो भी थाई चे ने शौक भी लागे चे के आटली बदी कुरूरता ने, जाना माने जस फॉसमनी और नो कितलो दहेज माकता ने सू हतु पर अल्टिमेटली तो वोल सिंग रवल्स अरां मनी जे मने ख्याल जाई रहोचे, अगर सक्चुल होई तो, यह लोगो इस्ता थाज के दिक्री पेली दिवास आपी जाई ते नो छोक्रों को भी जाने परने नियू, आवा बदा केसिस भी में बहु समझे जे मान सासों कहे गषार में जाई जाई गर जाइन केण मा म सासान आप बाधा भाधा हो। घै तो आवारस में ए न केह जोगे जो जैए, और दो इसाननों कारों जैए, तो यह उसनने पर लामभा, स किया लोगो जाता हो। पर आपने विटी पना तो यह कोचो बैंड कि एक महीना थी पोलीस वाला कंपलेंट लिजी पना वारस्ट न थी अटो तो यह पाचल पडी ने ने आता मैं लग्की छो कि यह तो वाट गुड लायर ना तो गनिवार दू रिस्पेक्ट अंग ने कोई लायर के चाहिए पन गन करेंक मीडा का केसे स्लागे एक सपोर्ट दी बहेंयोंने मलिजु खें उरु मेली घान दा Abby बुट्री फेरो गवाल हें चाहिता घूंट कर दें और आखा मिर नो varied. कर दोड़ने तरिए पॉलीस सपोड़ कर दी एवने एंजी आपासे गया पन सपोर नदी मलियो सब्सक्राइब आपन जारे इम अर्म अभी बासे आपने जाने पने प्रम दूख थाई पाने नौट विख थे उन्हां बने भी नौट फेडिता जेन नंवर अगनीवधी भूम आज टाइबना आपने अचम्ब पेदा करी कारे आपने दूखता है इतली हद शुदीना अर्तियाचार जे महिला पर थायो होई ए बदा घना बदा केसों महूं एडवोकेट चू एले उन एक वस्तु जरूर के इसके बदा लोयर एक जिवा होता है नदी वरोबर घना लोयर ह होचे जे लोको ने फास्ट कारे वाई थे एमा पर इंटरस होचे कारण कि आज समय कोई नी पासे नदी अने आप उभी चूचू के महिला हो आज नी महिला हो जागे महिला हो विरू धत्तियाचारों उच्छा था है अने महिला हो ये बारत देशनू भविश्या छे इतले आज बापति चूच्रा अगर वधारी ते पहला लए शूब्रेक कर दोह कर दोच्छा कि ये इतले पासे आज बढ़िख अन्दन कुरियास हूब नाचू काार जाज भ बढ़िख स्ट्टी जाजिट पले हो ये अ जाखे पैसे न्न्दन कुरियास पर देस्ट्ट्ट्न ग्रत प्लेक बढ़िए कर दो कर दो दो कर दो करिंदे नाइत जनकी रही चेगता था लिए यह इंवर पुछने चाहूंगी कि आपको जब फिजीकरी मार मारते थें कॉण खास करके आपको अपको मार ना करते थे मेरे विजी पकड़ लेटी थी और मेरी ननन मतलब नीचे लेटा देते थे वो लोग और वांपकर बैट ज मुझे मतलब जबर दर्सी मेरे बाल खीचा करते थे वो लोग पकड़ पकड़ के जोर-जोर से और थपड़ मार देते थे मैं आवाज ना करूँ उसके लिए मुझे मेरे कपड़ा डाल देते थे कि कम से कम मतलब आजू बाजू लोगों को आवाज भी न सुनाई दे मेरी मतलब बिल्कुल भी इजाज़त नहीं थी कि अगर मैं गल्ती से थोड़ा बाहर भी निकल जाओं तो मुझे गालियां देना शुरू कर देते कि तेरे को बाहर निकलने को बहुत शौक है तू ऐसी है वैसी मतलब बहुत सब कुछ कि मुझे मतलब रुला देते थे सब के साम होगा बिल्कुल मतलब खाने पीने का तो मैं क्या बोलूं इससे मतलब सिच्वेशन अगर आज आज मेरी देख रहे हो था आपको पता ही चल जाएगा कि क्या होता है क्या जिन्दगी उस समय की होती है वो मैं आपको बयान नहीं कर सकती मैं सिफ बोलूंगी कि ऐसा हुआ व मुझे शादी के समय बुला था कि बिटा घर यही है इसे संभालना उस चीज को लेकि मैंने हर चीज बरदाश की हर चीज बरदाश की लेकिन सोच रही थी कि शायद कभी ना कभी कभी ना कभी ठीक होगा लेकिन आज ये हद आ गई है कि अब परेशान हो चुकिया कि मैं अब जो आज हो रहा है वो गलत है नहीं कहीं नहीं कहीं वो जमाने की बात कुछ अलग थी और आज की बात कुछ और रुजान जी आप शू कहशो आज बात मानना लेकिन मेरे को अजमबर और खाव इसनी पड़ी लिखी हुई हो आप 9 सार से जॉब कर रहे है और आप बोलते हो कि मेरे को घर से स्कूल जाने देते हैं और स्कूल से घर तो स्कूल में भी आपके जो भी कोई कर्मियों हो उप कलीक्स हो उँनकों साथ आप मेरे को थोड़ा एडिकेटेड परसंट मेरे को एक सपराइजिंग लग रहा है कि आप अगर आपके माबाप ने का है वो तो सत्य है हर लड़की के लिए सत्य है कि बई शादी एक बार होती लेकिन अब तो चेंज हुए है डिवार्स लोगों की भी चार बार बादने शाद परसंट लग रहा है तो मेरे को तो ऐसा परसंट लिए लग रहा है तो आपने इतना सहन किया इसलिए आपको और सहन करना पड़ रहा है अगर आप उतना सहन नहीं करते है पहले अगर आप बोलते हो कि मेरे सांस मेरे बाल खीट थी वो ननन लेट जाती थी मेरे पर बाल खी वो पुलिस बैग्राउंड को बिलॉंग करते थे तो वो लोग मुझे इस तरह से ट्रीट करते थे कि अगर बोले तुने जरा से भी कोशिश की है कम्प्लेंग करने कि ये कुछ भी करने की तो बोले हमारी इतनी पहचान है तेरे कोई नी सुनेगा तो वो मुझे इतना ज़्यादा धंका के रखते थे दूसरा मुझे बोला जाता था कि अगर तुने अपने घर पे भी बताया तो तेरे भाई की नौकरी तुडवा देंगे तेरे पापाजान जॉब करते वो करवा देंगे क्यों क्योंकि उनका था इतना पहचान थी और वो चीज इतना ज़्यादा मुझे डराती थी कि मतलब बोलने के अगर मैं कोशिश भी करूँ किसी को बता हूं तो मैं कहां जाओ क्योंकि आज आप देखिए मैंने की वो कोशिश हिम्मत की मैंने लेकिन रिजल्ट मुझे क्या मिल रहा है एक महीना हो गया मेरे पास कुछ रिजल्ट नहीं है तो बात तो वही आ जाती है जी हमारे पास ज्यादा समय ने इसलिए हम यही रूप जाएंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ पर आने के लिए साथ लूज बदू समा चारू मते जोता रह संदेश न्यूज